हेलो हाय फ्रेंड्स, आज का जो प्रोग्राम है वो प्रोग्राम है ये जो sensor आप देख रहे हैं, ये अभी नॉर्मल sensor आप देख रहे हैं जिसे हम ir sensor या फिर आईआर रिसीवर sensor बोलते हैं। तो एक्चुअल में इसकी जो डिटेक्शन की रेंज है वो रेंज है थर्टीन सेंटीमीटर, ठीक है, मैक्सिमम थर्टीन सेंटीमीटर है, लेकिन फिफ्टीन सेंटीमीटर भी वो मेंशन कर देते हैं, लेकिन थर्टीन सेंटीमीटर तक ही ये किसी ऑब्जेक्ट को डिटेक्ट कर पाता है या सिंपली जो सनलाइट में वर्क नहीं कर पाता है। तो एक्चुअल में इस sensor का मॉडिफिकेशन कैसे हम कर सकते हैं या फिर इस sensor से अलग क्या ऐसा काम कर सकते हैं जिससे कि हमारी जो रेंज हो वो टेन मीटर तक हो जाए, ठीक है। तो यदि वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। तो ऐसा ही प्रोजेक्ट आपके लिए लाए हैं। ये जो आप देख रहे हैं ये सिंपली अभी जो आप देख रहे हैं ये sensor बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड है और कॉस्टली है, ठीक है। इसके अंदर आईसी भी है और इसके अंदर कोई आईसी नहीं है, ये एक्चुअली tsop से रिसीवर से बना है, ठीक है। ये आपको सेटअप बॉक्स में या फिर टीवी या फिर जो रिसीवर्स डैग्स होते हैं, होम थिएटर्स होते हैं, उसके अंदर आसानी से देखने को मिलता है, ठीक है। तो वहाँ से आप ले सकते हैं। और एक ट्रांजिस्टर B C five five seven जिसे कि हम पी एन पी ट्रांजिस्टर बोलते हैं, ठीक है। तो एक्चुअल में ये सेंस करता है दस मीटर तक, ठीक है। इसी प्रकार से ये काम करेगा और ये सेंस करता है दस मीटर तक, ठीक है। मैक्सिमम दस मीटर तक ये सेंस कर सकता है। तो सिंपली कैसे वर्क करता है देखने वाले, तो आइए इसके कनेक्ट करते हैं। थ्री पॉइंट सेवन वोल्ट देने वाले, आप फाइव वोल्ट तक इसके अंदर दे सकते हैं, ठीक है। तो थ्री पॉइंट सेवन वोल्ट कनेक्ट करते हैं इसके अंदर, तो ये बैठिए तो कनेक्ट कर लेते हैं। तो देखिए ये अभी कनेक्ट हो चुका है, ठीक है। तो अभी एक रिमोट हमें चाहिए होगा, आप चाहे तो छोटा रिमोट ले सकते हैं, ठीक है। और इसी circuit के अंदर इनबिल्ट कर सकते हैं, उसका जो कीज़ होता है उस कीज़ को सोल्डरिंग आयरन से परमानेंट करने पर, ठीक है, तो फिक्स करने पर आप काम कर सकते हैं। अभी देख रहे हैं आप ये sensor टेन मीटर तक सेंस करेगा, ठीक है, टेन मीटर तक। तो अभी हमारी जो लैब की वॉल है ये वहाँ तक सेंस कर रहा है, ठीक है। देखिए इसकी रेंज जो है वो बहुत ही अधिक है। यदि मैं खुले एरिया में इसे लेकर जाता हूँ तो ये आराम से वर्क करता है। जैसे ही टेन मीटर के संपर्क में कोई ऑब्जेक्ट आता है तो ये डिटेक्ट कर लेता है, ठीक है। आप देख रहे हैं ये बहुत ही सिंपल एक sensor है, ठीक है। आप जो डिजिटली सिग्नल इसके अंदर जनरेट होता देख रहे हैं, आप यदि कैपेसिटर इसके आउटपुट पे लगा देंगे तो वो मेंटेन हो जाएगा, ठीक है। तो इसी प्रकार ये काम करता है और इससे बहुत ही अच्छा ये काम करता है, ठीक है। मतलब बहुत ही अच्छा ये रोल प्ले करता है इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर। आप चाहे तो बहुत से circuit इससे बना सकते हैं। इसकी थ्री थर्टीन सेंटीमीटर है तो इसका टेन मीटर तक आप ले सकते हैं, ठीक है। तो बहुत सी जगह आप यूज कर सकते हैं इस प्रोजेक्ट को, तो आप आसानी से बना सकते हैं। यदि वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। तो अभी इसे बनाते हैं कैसे वो देख लेते हैं, ठीक है। तो सिंपल circuit डायग्राम हमने बनाया। तो अभी आप देख रहे हैं एक्चुअली tsop, ठीक है, tsop sensor हम इसे बोलते हैं। इसमें B C five five seven ये जो फर्स्ट नंबर पिन है ये इसका आउटपुट होता है, नेगेटिव देता है, ठीक है। तो इसलिए पी एन पी लिया है, यहाँ पे बेस पे नेगेटिव दिया है और पॉजिटिव हमें आउटपुट मिलेगा।
ठीक है। और ये 3.7 से ही हमने ये ऑपरेट किया अभी, आप चाहे तो ज़्यादा भी ले सकते हैं, ठीक है। तो ये इसी प्रकार काम करता है। ये एक रिमोट लिया है, तो ये वर्क एक्चुअल में कैसे करता है ये आपको समझना होगा। तो अभी जो आप देख रहे हैं इसके अंदर एक ट्रांसमीटर और एक रिसीवर है। तो ये ट्रांसमीटर और ये रिसीवर एक्चुअल में जब भी ट्रांसमिट करता है इंफ्रा रेडिएशन, तो ट्रांसमिट करके 13 सेंटीमीटर तक ऑब्जेक्ट जैसे ही टकराता है, ऑब्जेक्ट से टकराने के बाद इंफ्रा रेडिएशन इस रिसीवर तक पहुंचती है। पहुंचने के बाद ये सेंस करता है और अपना ऑपरेशन परफॉर्म करता है, ठीक है। लेकिन ये जो आउटपुट देता है ये कॉन्टिन्यूसली देता है, ठीक है। मतलब कॉन्टिन्यूसली समझिए आप, ये आउटपुट जो इंफ्रा रेडिएशन है वो एक साथ जनरेट करता रहेगा। लेकिन इसके अंदर ऐसा नहीं है, ये डिजिटली एक कोड जनरेट करता है। कोड मतलब zero one one zero zero one ऐसा कोड जनरेट करता है। इसी प्रकार ये टी एस ओ पी ये ऐसा ही बना होता है जो कि डिजिटली डेटा को डिकोड कर सकता है, ठीक है, आसानी से डिकोड कर सकता है। तो इसी प्रकार आप एक बड़ा sensor बना सकते हैं। Thank you for watching, please subscribe my channel.